क्रोध जिसे हम सुनते हैं, ये तो सभी को आता है, बस अनुपात अलग अलग होता है, किसी को ज़्यादा मात्रा में तो किसी को कम मात्रा में। और क्रोध से इसे बचा कैसे जाए, यही चीज़ मैं आप आपके सामने बता रहा हूँ। इसे महावीर स्वामी, बुद्ध, फ्राइड, ठीक है ना, और सभी जितने भी बड़े महात्मा लोग हुए, यही कहा कि क्रोध का दमन कीजिए। दमन मतलब आज के समय में समझा जाता है पतन यानी दमन यानी समाप्ति, लेकिन क्रोध का दमन का मतलब होता है कि रूपांतरण, ठीक ना। कोई बोलते हैं कि क्रोध को अपने अंदर पी जाओ, क्रोध को पीना सीखो, क्रोध को सहना सीखो, लेकिन मैं कहता हूँ कि महात्मा कहा गए हैं कि क्रोध को कभी भी पीना या सहना नहीं चाहिए, इससे राज रोग होता है, राज रोग उत्पन्न हो सकता है आपको। जी हाँ, इसलिए क्रोध को कभी भी अपने अंदर, शरीर के अंदर छिपा के नहीं रखना चाहिए, उसे प्रकट कर दीजिए या फिर रूपांतरित कर दीजिए। अब रूपांतरित कैसे करें? प्रकट करना तो जानते हैं कि जिस पर क्रोध आए उसे हमें क्रोध उतार देना चाहिए, लेकिन अगर आपको किसी समय क्रोध ना उतार पाएँ, ठीक ना, और आप में क्रोध है, आक्रोश है, लेकिन आप उसे नहीं प्रकट कर पाएँ, तब आपके अंदर क्रोध को पीना नहीं है, क्या करना है? क्रोध को रूपांतरित करना है। और बड़ा ही आसान है, आपको हंसी आएगा अभी, ठीक ना। क्रोध को रूपांतरण कैसे करना है? आप में ऊर्जा जाती है, जब आदमी में क्रोध आता है तो उसमें क्या जाती है? ऊर्जा। तो उस ऊर्जा को आपको यूज करना है। अब यूज आप दो तीन चीज़ों में कर सकते हैं। पहला, कोई काम नहीं है, घूमने निकल जाइए, क्रोध आपका ठंडा हो जाएगा। और कुछ का काम नहीं है, कुदाली उठाइए और चार पाँच फीट गड्ढा खोद दीजिए, आपका क्रोध उतर जाएगा, ठीक ना। नेक्स्ट चीज़, अगर आप ये भी नहीं कर पाएंगे तो जाइए अपने रूम में गाना लगाइए और पूरा डांस कीजिए पूरा, ठीक ना, क्रोध उतर जाएगा। और इन सब चीज़ों पर भी नहीं कर पाते तो कॉपी कलम उठाइए और पूरा लिखना शुरू कर दीजिए पूरा, ठीक ना। इन सब चीज़ों से क्रोध उतर जाता है। क्या होता है कि जब हम क्रोध करते हैं तब हमें ऊर्जा का रूपांतर होता है। जब हम शांत रहते हैं तो हमें ऊर्जा एकदम कंट्रोल में होता है, संतुलित, ठीक ना। और जब हम शोक में होते हैं तब हमें ऊर्जा की क्षति होती है। तो जब आप में क्रोध आए यानी ऊर्जा की बढ़ोतरी हो, तब आप ऊर्जा को रूपांतरित करना सीखिए। अभी मैंने तीन चार तरीके बताए। सबसे अच्छा तरीका है घूमने निकल जाइए। जब आप घूमने निकल जाते हैं तब आपका क्रोध स्वतः शांत हो जाता है। क्रोध को कभी भी अपने अंदर पी के नहीं रखिएगा, नहीं तो इससे राजरोग होने को शंका होती है, ठीक ना। क्रोध को पीना यानी कि विष पीने के समान है, क्रोध कभी भी नहीं पीना चाहिए, ठीक। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको महात्मा बुद्ध, महावीर स्वामी, फ्राइड और ओशो जैसे महान व्यक्तियों में जो क्रोध के लिए बचने का उपाय बताया, वो भी आज मैंने आपके सामने बताया, ठीक ना। वीडियो पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल के आइकन को प्रेस कर सकते हैं। ये मत समझिए का ये कि ये बच्चा क्या कर सकता है। देखिए आदमी की उम्र नहीं देखिए, उसकी मेंटल एज देखिए, ठीक ना। Thank you.